हेलो स्टूडेंट, आपका मेरे चैनल पर हार्दिक स्वागत है। आज मैं केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के द्वारा किए गए एक महत्व परि, महत्वपूर्ण परिवर्तन के विषय में आपको जानकारी दे रहा हूँ। दसवीं में सामाजिक विज्ञान विषय में पाँच चैप्टर हटा दिए गए। इन चैप्टर का मूल्यांकन आंतरिक परीक्षा में ही होगा। नई दिल्ली, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने दसवीं कक्षा के सामाजिक विज्ञान विषय के पाठ्यक्रम से पाँच अध्यायों को हटा दिया है। इनका चालू सत्र में आंतरिक मूल्यांकन तो होगा, लेकिन बोर्ड परीक्षा में इन चैप्टर का मूल्यांकन नहीं किया जाएगा। इनमें तीन चैप्टर राजनीतिक अध्ययन व दो पर्यावरण से संबंधित हैं। सामाजिक विज्ञान में लोकतंत्र की चुनौतियाँ, लोकतंत्र और विविधता, राजनीतिक संघर्ष और आंदोलन, वन और वन्य जीवन, जल संसाधन के अध्यायों को बोर्ड परीक्षा में शामिल नहीं किया जाएगा। सीबीएसई के अनुसार बोर्ड परीक्षा 2020 में इन अध्यायों का मूल्यांकन नहीं किया जाएगा, यानी इनसे संबंधित सवाल परीक्षा में नहीं आएँगे। लोकतंत्र के लिए चुनौतियाँ अध्याय में चुनौतियों के बारे में विचार, राजनीतिक सुधार और लोकतंत्र को फिर से परिभाषित करना शामिल है, जबकि राजनीतिक संघर्ष और आंदोलन अध्याय में लोकतंत्र के विस्तार में लोगों के संघर्ष की भूमिका शामिल है। लोकतंत्र और विविधता अध्याय में भारतीय परिस्थितियों के संदर्भ में सामाजिक भेदभाव और राजनीतिक प्रतिस्पर्धा के बीच संबंधों के विश्लेषण की जानकारी है। बोर्ड का मानना है कि वह भविष्य की जरूरतों के अनुसार मूल्यांकन पैटर्न को बनाना चाहते हैं, क्योंकि मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने 2021 में अंतर्राष्ट्रीय छात्र मूल्यांकन कार्यक्रम में भाग लेने का निर्णय लिया है। दरअसल मूल्यांकन प्रक्रिया को मजबूत करने के लिए सीबीएसई ने विभिन्न हितधारकों से विचार विमर्श किया था। इसके लिए बोर्ड को काफ़ी सुझाव मिले थे। इसके आधार पर यह निर्णय लिया गया है। तो ये स्टूडेंट एक महत्वपूर्ण जानकारी, दसवीं में सामाजिक विज्ञान विषय से पाँच चैप्टर हटाए गए। सीबीएसई इन चैप्टर का मूल्यांकन आंतरिक परीक्षा में ही करेगी। तो हाई स्कूल के छात्रों के लिए एक अत्यधिक महत्वपूर्ण जानकारी।
अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो आप इसे लाइक और शेयर अवश्य करें। यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य सब्सक्राइब कर दें और आइकन बेल को भी दबा दें ताकि ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो के अलर्ट आपके मोबाइल पर शीघ्र पहुंचे। और यदि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं तो बहुत बहुत धन्यवाद।